नमस्कार, मैं डॉक्टर निवेदिता आज आपसे बात करूंगी आयुर्वेद से कैसे आप अपने अस्थमा को ठीक करेंगे। पहले हम जान लेते हैं कि आखिरकार अस्थमा में होता क्या है। अस्थमा में आपकी सांस की नली में सूजन आ जाती है, जिसकी वजह से सांस का आना और जाना एक कष्टदायक प्रक्रिया हो जाती है, जिसमें आपको दर्द होता है, mucus भी डेवलप हो जाता है। mucus को निकालने की लगातार हमारा शरीर प्रोसेस कर रहा होता है, अ, कोशिश कर रहा होता है, जिसकी वजह से आपको बार-बार कफिंग होती है, खांसी आती है और इस प्रोसेस के दौरान आपके बहुत ज़्यादा एफर्ट हो रहा है, उसकी वजह से आपके चेस्ट में पेन होने लगता है। ये सभी प्रोसेस को कंबाइंड रूप से जब आप देखें तो वो अस्थमा का एक डिजीज़ के नाम से आप जानते हैं। इसको आयुर्वेद में हम कैसे ठीक कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताती हूँ कि क्या अस्थमा का इलाज आयुर्वेद से संभव है। तो जी हाँ, आयुर्वेद से अस्थमा का परमानेंट इलाज संभव है। आयुर्वेद सिर्फ एक ट्रीटमेंट का पैथवे नहीं है, ऐसा नहीं है कि हम आयुर्वेद के थ्रू किसी चीज़ का ट्रीटमेंट कर रहे हैं। ये एक साइंस है जो आपको वे ऑफ लिविंग के बारे में बताती है, मतलब आपको अपना जीवन कैसे जीना चाहिए, उस जीवन शैली को कैसे इम्प्रूव करना चाहिए, इस बारे में बताती है। तो आयुर्वेद में जब हम अस्थमा का इलाज करने चल-, चलते हैं या हम आपको बताते हैं कि आप क्या कैसे इसका ट्रीटमेंट करें, तो इसमें सिर्फ हम दवाइयाँ नहीं प्रिस्क्राइब करते हैं, ये जानने की कोशिश भी करते हैं कि आखिर इसका कारण क्या है और कारण को जानते हुए उसका परिवर्जन, निदान परिवर्जन यानी कि उस कॉज को हम हटाने की कोशिश करते हैं। उसके साथ ही अस्थमा सबसे ज़्यादा जो किसी भी इंसान को होता है या किसी भी पर्सन को होता है वो उसकी immunity की वजह से होता है, क्योंकि immunity अगर ओवर रिस्पॉन्सिव है या बहुत ज़्यादा वीक है तो किसी भी patient को अस्थमा के साइन एंड symptoms विगरस मिल सकते हैं या जल्दी ठीक होने में प्रॉब्लम आ सकती है। इस चीज़ से निपटने के लिए, इस चीज़ से भी आप कॉन्क्वर करने के लिए जो हम आयुर्वेद के बारे में अगर हम जानते हैं तो उसमें आपको ये बताया जाता है कि कैसे आप अपनी immunity पे काम करें। हमने पहले भी डिस्कस किया है कि immunity या तो आपकी बहुत ज़्यादा है तो आपको ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, अगर आपकी immunity बहुत कम है तो आप प्रोन हो जाते हैं इन्फेक्शियस डिजीज़ेस के लिए। तो हम जब immunity की बात करते हैं तो हमें इम्यूनो मॉड्यूलेटर हर्ब्स चाहिए, यानी कि जो आपकी immunity को ना तो बहुत ज़्यादा बढ़ाएं और ना बहुत ज़्यादा कम करें। ये सारे हर्ब्स आयुर्वेद की जितनी भी हम मेडिसिन्स यूज़ करते हैं वो सारी मेडिसिन्स इसी तरीके से काम करती हैं, चाहे वो गिलोय हो, हल्दी हो, आपका जिंजर हो यानी कि सौंठ या काली मिर्च, लॉन्ग पेपर यानी कि पिपली। हर्ब की बात कर रहे हैं या स्पाइसेस की बात कर रहे हैं, आयुर्वेदिक मेडिसिन की बात कर रहे हैं, तो वो इसी कंसेप्ट पे काम करती है। जब भी हम आयुर्वेद की मेडिसिन्स को प्रिस्क्राइब करते हैं तो हम ये ज़रूर बोलते हैं कि आपको अपनी लाइफस्टाइल में चेंजेस करने होंगे, आपको अपने खान-पान में चेंजेस करने होंगे। कफ वर्धक आहार विहार यानी कि ऑयली चीज़ें, ग्रीजी चीज़ें, मीठी चीज़ें, इनको आपको अवॉइड करना होगा, गर्म खाना खाना होगा।
तो आप अपनी immunity पे काम करते हुए आप अपने lungs की immunity को बढ़ाने के लिए, यानी कि lungs की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए प्राणायाम को भी इनकॉर्पोरेट करें। ये बार-बार एम्फेसाइज किया जाता है, क्योंकि जब तक हम अपने कॉज पे काम नहीं करेंगे, जब तक हम ये नहीं जानेंगे कि कारण क्या है, तब तक हम उसके ट्रीटमेंट पे इतना ज़्यादा हमें ट्रीटमेंट ना तो हम उसका कर पाएंगे, ना हमें उसका इतना ज़्यादा रिजल्ट मिलेगा। Ayurveda एक कंप्लीट साइंस है, एक कंप्लीट तरीके से आपकी किसी भी प्रॉब्लम को सर्व करती है, कंप्लीट तरीके से उसको रिजल्ट देती है। जैसे कि आप समझ चुके हैं, हम कारण को जान के immunity पे काम करके आपकी lungs कैपेसिटी को बढ़ा के साथ में मेडिसिन आयुर्वेदिक देते हैं, तो आपको एक कंप्लीट रिजल्ट जल्दी से जल्दी मिलता है और परमानेंट मिलता है। तो अब आप समझ चुके हैं कि Ayurveda से किसी भी चीज़ का इलाज करना क्यों आसान है और क्यों आपको ये कंप्लीट रिजल्ट देता है, पूर्ण रिजल्ट देता है। अगर आपको इसी चीज़ के ऊपर या अस्थमा के ऊपर किसी चीज़ के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है या कोई क्वेश्चन है जो आपके दिमाग में आ रहा है, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या ये जो नंबर्स आपके सामने आ रहे हैं आप उन पे कॉल करके भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे आपको आपकी बेस्ट हेल्प करने के लिए। सो, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।